Welcome to my YouTube channel dear students. आज हम आप लोगों के लिए जैक बोर्ड का मॉडल पेपर का ये सेट वन सॉल्व करने वाले हैं। एक्चुअल में ये सॉल्व हुआ हुआ है, तो आपको हम इसमें जितना भी क्वेश्चंस है सारा का सॉल्यूशन हमें प्रोवाइड करा रहे हैं और कुछ कुछ कोशिश करते हैं समझा देने का। इसमें तीन सेक्शन है। फर्स्ट सेक्शन जो है वो वन टू सेवन है। तो इसमें पहला क्वेश्चन जो है वो लिखा हुआ है units of rate constant for first order reaction. First order reaction के लिए रेट कांस्टेंट बताना है। तो ये हम पूरा सॉल्व है, जिन जिस किसी को भी ये इसका सॉल्यूशन चाहिए लिंक डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में हम अपना व्हाट्सएप नंबर दे दिए, वहाँ आपसे आप मैसेज कर सकते हैं, वहाँ हम आपको इसका पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे। और जो भी इसका सेट टू का वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके जुड़ रहिए, सेट टू भी हम अपलोड करेंगे, वहाँ आप देख सकते हैं। तो सेट वन का जो पहला क्वेश्चन है unit of first unit of rate constant for first order reaction, जिसका वैल्यू पर सेकेंड होता है, सेकेंड इनवर्स। एमल्शन का एग्जाम्पल, बटर एग्जाम्पल, एमल्शन का एग्जाम्पल है। बाइडेंटेट लिगेंड, बाइडेंटेट लिगेंड का मतलब होता है कि जो दो इलेक्ट्रॉन पे डोनेट कर सके, तो oxalate C two O four, C two O four two minus, इसमें दो दो इलेक्ट्रॉन पेयर होता है, दोनों ऑक्सीजन डोनेट करता है। एक है ये हाइड्राजीन, हाइड्राजीन में भी दो नाइट्रोजन है, दोनों डोनेट कर सकता है, ये भी इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है इस कंपाउंड का नाम बताना, तो इसमें देखिए तीन कार्बन का चेन है, सेकेंड पोजीशन पे अमीन है, तो तीन कार्बन का चेन कहलाएगा प्रोप, और सिंगल बॉन्ड है इसीलिए एन कहलाएगा प्रोपेन, और टू पोजीशन पर अमीन है तो टू अमीन, तो प्रोपेन टू अमीन। इस तरीके से अब ये वन वन मार्क का क्वेश्चन है। Sugar present in DNA, DNA में कौन सा शुगर प्रेजेंट होता है, तो deoxyribose. Monomers of nylon six six, ये पॉलीमर का क्वेश्चन है। नाइलॉन सिक्स सिक्स का मोनोमर ये होता है, सिक्स कार्बन का चेन है और एंड पर कार्बोक्सिलिक एसिड रहता है। उसी तरीके से एक और उसमें होता है सिक्स कार्बन का चेन, एंड पर अमीन ग्रुप होता है। Next tincture of iodine, tincture of iodine क्या होता है, एक it's a week और dilute solution of elemental iodine with N A I और के आई। डाइल्यूट सॉल्यूशन होता है एलिमेंटल आयोडीन का एन ए आई या के आई के साथ वाटर में और अल्कोहल में, जिसको आयोडीन टिंचर भी कहा जाता है। तो ये वन मार्क का क्वेश्चन, एक लाइन का डेफिनेशन है, इसको आप लिख सकते हैं। व्हाट्सएप करिएगा तो ये हम पीडीएफ बना हुआ है, इसका आपको हम सेंड कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, ये न्यूमेरिकल है, ये क्वेश्चन भी आता है, ये वन मार्क का क्वेश्चन नहीं है। सेक्शन बी स्टार्ट हो गया यहाँ से, second section. Second order reaction है, उसमें कह रहा है कि रेट किस तरीके से अफेक्टेड होगा जब कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट को डबल कर दिया जाए या हाफ कर दिया जाए। तो इसको देखिए हम कैसे बनाएं। मान लीजिए एक रिएक्शन है जहाँ पे ए कन्वर्ट हो रहा है बी में, तो इसका सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन, जो सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है वो इस तरीके से लिखा जाएगा, rate is equal to rate constant concentration of reactant का स्क्वायर। शुरू में मान लेते हैं ए का कंसंट्रेशन एक्स है, तो रेट कांस्टेंट का एक्सप्रेशन हो जाएगा R equal to K X square. अब मानते हैं केस वन जो कह रहा है कि रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन अगर डबल हो जाता है तो ए का वैल्यू कर दिए टू एक्स, डबल, पहले कितना था एक्स, अब कितना हो गया डबल टू एक्स। तो रेट रेट का एक्सप्रेशन लिखाएगा R equal to K A square, A के जगह पे आप रख देंगे टू एक्स का वैल्यू। तो इस तरीके से टू एक्स का स्क्वायर कर देंगे तो फोर एक्स स्क्वायर आ जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर के एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो के एक्स स्क्वायर का वैल्यू तो पता है आर, तो के एक्स स्क्वायर की जगह आर रख देंगे। इसका मतलब जब रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन डबल कर देंगे तो उसका rate of reaction initial stage के फोर टाइम्स हो जाएगा, चार गुना, तो रेट बिकम्स फोर टाइम्स। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, अच्छा क्वेश्चन है, आने का पूरा चांस है। और इसी चीज़ को सेम तरीके से किया कि अगर रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन अगर हाफ कर दें तो शुरू में मान लीजिए एक्स था, तो अब हाफ कितना हो जाएगा उसका, एक्स बाई टू। हाफ अगर कर देंगे तो रिएक्शन का स्पीड क्या कितने टाइम्स हो जाएगा, तो एक्सप्रेशन बना दिए, ए का वैल्यू एक्स बाई टू रख दिए, एक्स बाई टू का स्क्वायर, इसका स्क्वायर करेंगे तो एक्स स्क्वायर बाई फोर आ जाएगा। के एक्स स्क्वायर का वैल्यू पता है आर, इसके जगह पे रख दिए आर, तो नया रेट ऑफ रिएक्शन हो गया आर बाई फोर, मतलब एक चौथाई हो गया। तो अगर किसी रिएक्शन सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है, सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन का स्पीड इतना है, उसका कंसंट्रेशन को अगर हाफ कर दें तो जो रेट है वो वन बाई फोर टाइम्स हो जाएगा। जैसे मान लीजिए रिएक्शन में रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन टेन मोल्स पर लीटर है इनिशियली, सेकेंड ऑर्डर रिएक्शन है, उस टाइम रिएक्शन का स्पीड है ट्वेंटी यूनिट का, लेकिन जब टेन मोल्स इसका फाइव मोल कर देंगे तो रिएक्शन का स्पीड उसका वन फोर्थ हो जाएगा, तो ट्वेंटी का वन फोर्थ कितना आ जाएगा फाइव, तो फाइव यूनिट से रिएक्शन का स्पीड आगे बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिजिक्स ऑप्शन एंड केमिज ऑप्शन में डिफरेंस। तो फिजिक्स ऑप्शन केमी केमिज ऑप्शन का ये डिफरेंस हमें यहाँ पे लिखा हुआ है, वन बाय वन सब तरह का पॉइंट लिख दिए हैं किस किस तरह का डिफरेंस होता है, और इन डिफरेंस को आप याद कर लीजिए। और टाइम यहाँ पे नहीं है कि सारे पॉइंट को समझा जाए, बहुत कम टाइम है हम लोग के लिए एग्जाम के लिए, और इसको याद करके प्रैक्टिस करके एग्जाम के लिए तैयारी करिए। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है कि इस कंपाउंड का जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड इसका नाम लिखना है। तो नाम लिखने का तरीका क्या है, ये सेंट्रल मेटल एटम है, ये लिगेंड है, ये आयनाइजेशन स्फीयर। तो सबसे पहले आपको कटायन का नाम लिखना है, इधर कटायन है और ये अनायन है, तो कटायन में लिगेंड का नाम पहले, तो लिगेंड का नाम N H three, N H three का लिगेंड का नाम होता है अमीन, तो अमीन है, कितना अमीन है, सिक्स अमीन, तो लिखा जाएगा हेक्सा अमीन, हेक्सा अमीन। फिर इसका नाम कोबाल्ट, कोबाल्ट पे चार्ज यहाँ पे थ्री है, थ्री चार्ज छुपा हुआ है, जिसको चार्ज हम लोग निकालते हैं, जिसको ऑक्सीडेशन नंबर कहते हैं। तो चार्ज अगर निकालेंगे तो थ्री आता है, थ्री लिख दिए।
और फिर क्लोरीन है तो क्लोराइड। चार्ज निकालने का एक तरीका यहाँ पर दिखाते हैं, चार्ज बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। जिसका चार्ज निकालना है उसको एक्स मान लीजिए। एन एच थ्री पे कोई चार्ज नहीं होता है, उसका वैल्यू मान लीजिए zero, zero into six zero, plus C L पे चार्ज कितना होता है, एक सी एल पे एक माइनस, तो तीन सी एल पर थ्री माइनस। ये पूरा कंपाउंड न्यूट्रल है, इक्वल टू में ले लेंगे जीरो। ऐसा अगर आप करिएगा तो एक्स का वैल्यू देखिए प्लस थ्री आता हुआ दिख रहा है। Now this plus three is the charge of cobalt, क्योंकि एक्स किसका वैल्यू चार्ज माने थे, कोबाल्ट का। कोबाल्ट का चार्ज नहीं पता, उसको एक्स माने थे। एक्स का वैल्यू थ्री मतलब कोबाल्ट का चार्ज थ्री, तो यहाँ पर कोबाल्ट का चार्ज लिखा जाता है, सेंट्रल मेटल एटम का चार्ज लिखते हैं। ये सब थ्योरी क्लास में आप लोग सीखे भी होंगे, अभी प्रैक्टिस करिए क्या क्या चीज़ है। अब यहाँ पे दो लिगेंड है, क्लोरीन तो इसका नाम हो जाएगा क्लोरिडो, क्लोराइड है क्लोरिडो नाम होता है लिगेंड के टर्म में। वाटर का लिगेंड के टर्म में तो एक्वा, तो aqua comes from A, alphabetic order में लिखना है। क्लोरिडो सी एल सी से आता है तो पहले एक्वा लिखा जाएगा। तो एक्वा कितना है, चार है, तो टेट्रा एक्वा। क्लोरिडो कितना है, दो है, डाइक्लोरिडो। जो क्लोराइड होता है उसको क्लोरिडो पढ़ते हैं, I D को I D O कर देते हैं। तो टेट्रा एक्वा डाइक्लोरिडो क्रोमियम, क्रोमियम पे चार्ज कितना है, तो क्रोमियम का चार्ज निकालेंगे, मतलब क्रोमियम का ऑक्सीडेशन नंबर निकालेंगे इसी मेथड से, तो प्लस थ्री आता है, प्लस थ्री लिख दिए। रोमन, रोमन नंबर में लिखते हैं और ब्रैकेट में रखते हैं। नो नेक्स्ट इसका, इस कंपाउंड में देखिए पहले पोटेशियम है, ये कटायन है तो पहले इसका नाम लिखा जाएगा, और ये पूरा का पूरा जो कॉम्प्लेक्स अनायन है तो अनायन का नाम बाद में, इसका नाम पोटेशियम हेक्सासाइनिडो, सी एन का नाम साइनाइड होता है तो साइनिडो बन जाएगा, हेक्सासाइनिडो। और आयरन का ओरिजिनल नेम, ओरिजिनल नेम लेंगे, लैटिन नेम, तो इसका नाम फेरम होता है, तो उसको चेंज कर दिएगा ए टी से तो हो जाएगा फेरेट। कॉपर का क्यूप्रम होता है तो क्यूप्रेट। इस तरीके से हम लोग इसका नाम चेंज कर देते हैं जब ये कॉम्प्लेक्स पार्ट अनायन हो तब, तो इसका नाम हो जाएगा फेरेट, और इसका चार्ज निकालेंगे तो टू आता है। इसको एक और तरीका नाम लिखने का, सी एन एक एम्बीफाइल लिगेंड है, तो एम्बिडेंट लिगेंड का तरीका क्या है, कार्बन भी डोनेट कर सकता है, नाइट्रोजन भी डोनेट कर सकता है, मतलब कार्बन भी बॉन्ड बना सकता है, नाइट्रोजन भी बना सकता है। तो अगर कार्बन बॉन्ड बनाता है तो लिखते हैं साइनो सी, और लिखा रहेगा एन सी तो लिखेंगे साइनो एन। तो इसका दूसरा नाम लिखने का तरीका है पोटेशियम हेक्सा सी एन को लिखेंगे साइनो सी फेरेट टू, ऐसे भी लिखते हैं, दोनों नाम सही है। नेक्स्ट इसमें रिएक्शन कंप्लीट करने का है, तो ये दो चीज़ इससे रिएक्ट करेगा तो क्या बनेगा। अमीन्स चैप्टर का ये रिएक्शन है, ये हाइड्राजीन नाम से इसको पहचाना जाता है। बेंजल्डिहाइड है, रिएक्ट कर रहा है N H two C O N H N H two से। याद रखना बहुत आसान है, इस एच टू को ओ के साथ निकाल दीजिए बाहर, ये प्रोडक्ट बन जाएगा, और इस एन को जोड़ दीजिए सी के साथ, तो बेंजीन सी के साथ एच, सी के साथ एन जोड़ दिए, और इस एन के साथ ये पूरा चीज़ है तो एन के साथ ये पूरा चीज़ जोड़ दिए, इस तरीके से रिएक्शन। दूसरा एनिलीन रिएक्ट कर रहा है ब्रोमीन से, तो ट्राई ब्रोमो एनिलीन बन जाएगा, ये हो गया। Benzoic acid, di benzoic acid, phthalic acid react कर रहा है S O C L two से। बहुत सिंपल है, ओ एच हटाइए सी एल लगाइए, ये सिंपल तरीका है। हेलो एल्केन्स में ही पढ़ चुके हैं, अल्कोहल में भी ओ एच होता है, ओ एच हटाते हैं सी एल लगाते हैं, ओ एच हटाइए सी एल लगा दीजिए, कंपाउंड बन गया। नेक्स्ट है कार्बोहाइड्रेट्स का क्लासिफिकेशन, कैसे क्लासीफाई कर सकते हैं कार्बोहाइड्रेट्स को, एग्जाम्पल के साथ बताना है। तो मोनोसैक्राइड्स, डाइस, ओलिगोसैक्राइड्स, ओलिगोसैक्राइड्स में दो से टेन यूनिट तक का यूज होता है, डाइसैक्राइड, ट्राइसैक्राइड्स, और टेन से ज़्यादा वाले को पॉलीसैक्राइड्स कहते हैं। इसका एग्जाम्पल बोला है तो मोनोसैक्राइड्स के एग्जाम्पल ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, oligosaccharides sucrose, lactose, polysaccharides amylose, cellulose. Examples का याद रखिए, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से है। और next natural rubber, natural rubber क्या होता है? एक लॉन्ग हाई मॉलिक्यूलर वेट वाला लीनियर हाइड्रोकार्बन का चेन होता है, पॉलीमर होता है, जिसके पास इलास्टिसिटी कुछ प्रॉपर्टी है। इसका मोनोमर पूछा, मोनोमर क्या होता है? मोनोमर आइसोप्रीन है, आइसोप्रीन इसको कहते हैं। इसका अगर I U P S C name देखें तो इसका I U P S C name होता है one two one two three four, two पर मिथाइल है, ब्यूट, दो बार डबल बॉन्ड है, ब्यूटा हो जाएगा, वन कार्बन के बाद और थ्री कार्बन के बाद वन थ्री डाई, दो बॉन्ड है, डबल डाइन, वन के बाद इन, थ्री के बाद इन, वन थ्री इन दो बार है, डाई इन, इस तरीके से इसका नाम रहेगा। शॉर्ट नोट्स लिखने बोला, write short notes on antibiotics and antacids, तो इन दोनों पे भी शॉर्ट नोट्स है। इसका जो आप लिंक आपको चाहिए, जिसका पीडीएफ चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर मेरा डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप मैसेज करिएगा, इसका पीडीएफ मिल जाएगा। शॉर्ट नोट्स पर हम डिस्कस नहीं कर रहे, टाइम इन सब चीज़ों का नहीं है, हम लोग समझने पर ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे, प्रैक्टिस करिए और एग्जाम का तैयारी करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये न्यूमेरिकल्स। ऐसा क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आ चुका है हाफ लाइफ से रिलेट करके, लेकिन इस बार दूसरे तरीके से क्वेश्चन दिया है। कह रहा है show that for a first order kinetics, first order reaction है, time required for 99% completion of a reaction, किसी रिएक्शन का 99% कंप्लीट होने में जो टाइम लग रहा है is twice the time required to complete 90% of the reaction. वो दोगुना है जब किसी उसी रिएक्शन को 90% कंप्लीट होने में जितना टाइम लगेगा उसका।
मान लीजिए नब्बे परसेंट कंप्लीट होने में टाइम लग रहा है दस सेकेंड, तो निन्यानवे परसेंट कंप्लीट होने में टाइम लगेगा बीस सेकेंड, डबल हो गया। इसी चीज़ को कह रहा है प्रूफ करिए। तो कैसे बनाएंगे? सबसे पहले एक रिएक्शन कंसिडर कर लिए, रिएक्टेंट है कन्वर्ट कर रहा है प्रोडक्ट में, फर्स्ट ऑर्डर है तो फर्स्ट ऑर्डर के लिए टाइम का एक्सप्रेशन ये लिखा जाएगा two point three zero three K log R naught by R. R naught होता है इनिशियल कंसंट्रेशन रिएक्टेंट का और आर हो जाएगा फाइनल कंसंट्रेशन रिएक्टेंट का। अब केस वन में जाते हैं। पहली बार में क्या कह रहे हैं, निन्यानवे परसेंट रिएक्शन कंप्लीट हो जा रहा है। अगर निन्यानवे परसेंट रिएक्शन कंप्लीट हो जा रहा है तो ये इसका मैक्सिमम क्वांटिटी कन्वर्ट हो चुका होगा प्रोडक्ट में, तो इसका क्वांटिटी कितना बचा हुआ है ये हमको निकालना है। तो जब रिएक्शन होता है तो रिएक्टेंट का क्वांटिटी घट जाता है। निन्यानवे परसेंट जब रिएक्शन कंप्लीट हो चुका है उस दौरान उस टाइम में रिएक्टेंट का जितना भी क्वांटिटी बचा हुआ है उसी को कहा जाएगा फाइनल कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। तो कितना बचा हुआ निकालते हैं। शुरू में जितना लिए हुए थे उसका निन्यानवे परसेंट कंप्लीट हो चुका है, मतलब निन्यानवे माइनस कर देंगे, ninety nine percent of initial quantity R naught. Ninety nine percent का मतलब नाइन्टी नाइन में हंड्रेड ऑफ हो गया मल्टीप्लाई are not. इसको सॉल्व करेंगे तो zero point zero one R naught आएगा। जीरो पॉइंट जीरो वन को हम ten to the power minus two R naught भी लिख सकते हैं, मतलब फाइनल कंसंट्रेशन निन्यानवे परसेंट कंप्लीट होने के बाद ten to the power minus two R naught बचेगा। अब टी नाइन्टी नाइन निकालते हैं। नाइन्टी नाइन परसेंट कंप्लीट होने का टाइम को हम लिखें टी नाइन्टी नाइन, अगर हाफ कंप्लीट होता तो टी हाफ लिखते हैं। तो two point three zero three K log R naught by R, तो आर के जगह पर अब रखने रखेंगे ten to the power minus two R naught रख दिए। R naught R naught cancel, ten to the power minus two ऊपर गया तो टेन टू the power to बन गया, टू आके आगे मल्टीप्लाई हो जाएगा तो बन जाएगा two times of two point three zero three by K log ten. Log ten का वैल्यू वन होता है, लॉग टेन का वैल्यू वन होता है, इसको वन छोड़ देंगे, वन रख देंगे, सॉल्व करेंगे इतना आ जाएगा। अब केस टू क्या कह रहा है क्वेश्चन में, वही कि अगर निन्यानवे नब्बे परसेंट कंप्लीट होता है तो नब्बे परसेंट कंप्लीट होने का क्या मतलब, नब्बे परसेंट जब रिएक्शन कंप्लीट हो चुका है तो रिएक्टेंट का कितना क्वांटिटी बचा हुआ होगा, तो इतना क्वांटिटी बचा होगा, R equal to R naught minus ninety percent of R naught करेंगे अगर, जैसे यहाँ किए हैं निन्यानवे percent of R naught, ninety percent of R naught का मतलब ये इतना आने वाला है, ninety by hundred mean zero point nine R naught. Solve करेंगे तो zero point one R naught मतलब ten to the power minus one R naught, zero point one को इतना लिख दिए। अब फिर से टाइम का एक्सप्रेशन लगाएं ये वाला, तो टाइम में इस बार टी नाइन्टी रखें, टी नाइन्टी कहने का मतलब समझ में आ जाएगा, नाइन्टी परसेंट कंप्लीट होने वाला time, two point three zero three by K log R naught by R जो होता तो आर के जगह पर हम रख देंगे इस बार आर का वैल्यू निकला है ten to the power minus one R naught रख दिए, R naught R naught cancel, ten to the power minus one ऊपर जाएगा ten to the power plus one, ten to the power plus one mean simply ten, तो टेन लॉग टेन का value one, one into something is something. अब इक्वेशन वन इसको मान ली, इक्वेशन टू इसको मान ली, तो इक्वेशन वन और टू से हम क्या कह सकते हैं कि two point three zero three by K के जगह पे टी नाइन्टी रख सकते हैं, इसके जगह पर रख दिए टी नाइन्टी, टू को टू छोड़ दिए, तो T ninety nine is equals to twice of T ninety, just double. यही क्वेश्चन में प्रूफ करने बोला था कि निन्यानवे परसेंट कंप्लीट होने में जितना टाइम लगेगा वो नब्बे परसेंट का डबल होगा, तो नब्बे परसेंट का जस्ट डबल आ रहा है, इसको हम लोग प्रूफ कर दिए। ये क्वेश्चन सॉल्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्रुप सेवनटीन एलिमेंट्स का ऑक्सीडेशन नंबर बताइए। तो ग्रुप सेवनटीन नंबर का ऑक्सीडेशन नंबर वेरी करता है माइनस वन से लेकर प्लस सेवन तक। माइनस प्लस में फ्लोरीन नहीं शो करता है, बाकी सब प्लस शो करता है। फ्लोरीन सिर्फ और सिर्फ माइनस वन शो करता है। जीरो भी आ सकता है, इनके बीच में जीरो भी है। Fluorine, chlorine, bromine, iodine group seventeen में आयोनाइजेशन एंथैल्पी के बारे में बताने बोल रहा है। आयोनाइजेशन एंथैल्पी तो टॉप टू बॉटम डिक्रीज करता है क्योंकि साइज इंक्रीज करता है। तो फ्लोरीन से इलेक्ट्रॉन निकालना सबसे ज़्यादा मुश्किल है, तो फ्लोरीन का आयोनाइजेशन एंथैल्पी सबसे ज़्यादा होगा। तो फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन डिक्रीजिंग ऑर्डर में इस तरीके से सेट कर दिए। इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, जब एलिमेंट्स इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो release energy electron gain enthalpy कहलाएगा। वो किसका ज़्यादा होता है? तो क्लोरीन और फ्लोरीन में क्लोरीन का ज़्यादा होता है। फ्लोरीन एक्स्ट्रा स्मॉल साइज होने के कारण एक्सेस रिपल्शन हो जाता है, जिसके कारण रिलीज एनर्जी इसका थोड़ा कम हो जाता है। तो सबसे ज़्यादा क्लोरीन का, देन फ्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये इसका ऑर्डर है। नेक्स्ट ये स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर पे क्वेश्चन कई बार रहता है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन, स्ट्रक्चर हमेशा प्रैक्टिस रखिए। जेड एन एफ टू का स्ट्रक्चर ये होता है, एस सी एल ओ फोर का ये है, बी आर एफ फाइव का ये होता है, एच टू एस फोर का इस तरीके से कर सकते हैं। इसको आप स्ट्रेट लाइन में ऐसे से दिखा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Z N O F two का ऐसा होता है इस तरीके से। रोजेनमुंड रिडक्शन, कई साल एग्जाम में रोजेनमुंड रिडक्शन के बारे में पूछ चुका है, इसीलिए प्रैक्टिस कर लीजिए। बेंजीन में बेंजोइल क्लोराइड है, ये बेंजीन में असाइल हैलाइड लगा दिए हैं, सी ओ सी एल, एच टू से पैलेडियम बी एस ओ फोर के प्रेजेंस में रिएक्शन करवाते हैं। रिएजेंट भी पूछ सकता है कि किसके प्रेजेंस में रिएक्शन हो सकता है, तो आप ये रिएक्शन को पूरे तरीके से याद रखिए। इसमें शॉर्ट नोट्स भी लिखने आता है, इसको लैंग्वेज में लिख देंगे कि बेंजोइल क्लोराइड हाइड्रोजन से रिएक्ट करता है in presence of palladium barium sulphate, तो ये यहाँ से एच सी हटा देंगे, एच जोड़ देंगे, बेंजाल्डिहाइड बन जाता है। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन के बारे में पूछ रहे हैं। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन हम एक हेलो एरीन से, क्लोरोबेंजीन से समझा रहे हैं, आप बेंजीन से भी समझा सकते हो। फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन में असाइल हैलाइड रिएक्ट करता है, तो C S three C O C L एक असाइल हैलाइड ले लिए, एल्केनॉइल क्लोराइड कहते हैं, इसका नाम इथेनॉइल क्लोराइड हो जाएगा। इसमें जो रिएजेंट है वो स्पेशल है, एनहाइड्रस A L C L three, ये एक लुईस एसिड है, anhydrous A L C L three. Anhydrous रखना ज़रूरी है, अगर सूखा हुआ नहीं रहेगा, भीगा रहेगा, पानी रहेगा, मॉइस्चर रहेगा, तो ए एल सी एल थ्री उसी से रिएक्ट कर जाएगा, रिएक्शन नहीं हो पाएगा, इसीलिए एनहाइड्रस रखना बहुत ज़रूरी है। तो इसमें याद रखने का तरीका, सी एल यहाँ से बाहर कर दीजिए, ऑर्थो पोजीशन पे जाके इसको जोड़ दीजिए, और एक पारा पोजीशन पे जोड़ दीजिए। जो ऑर्थो पे जुड़ेगा वो माइनर क्वांटिटी में होगा क्योंकि ये लेस स्टेबल है, और जो पारा पे है वो मेजर क्वांटिटी में होगा क्योंकि ये ज़्यादा स्टेबल है। तो इस तरीके से यहाँ पे ये कंपाउंड बन जाएगा। नाउ नेक्स्ट शॉर्ट नोट्स में दूसरे में आते हैं हम लोग, एक और एल्डोल कंडेंसेशन, ये भी कई बार एग्जाम में पूछ चुका है एल्डोल कंडेंसेशन, इसको भी प्रैक्टिस रखिए। एल्डोल कंडेंसेशन में एक चीज़ ज़रूरी है, अल्फा हाइड्रोजन याद रखना, दूसरा ज़रूरी है डाइल्यूट NaOH, ये याद रखना ज़रूरी है, ये इसका कंडीशन है, डाइल्यूट NaOH या डाइल्यूट KOH। अल्फा हाइड्रोजन का मतलब क्या होगा, तो अल्फा कार्बन समझिए, फंक्शनल ग्रुप के जस्ट बाद वाला कार्बन अल्फा कार्बन है, इसका मतलब एल्डिहाइड जो ये फंक्शनल ग्रुप है इसके जस्ट बाद वाला कार्बन अल्फा कार्बन है, अल्फा कार्बन के पास जो हाइड्रोजन है वो अल्फा हाइड्रोजन है, इस अल्फा हाइड्रोजन के कारण ही रिएक्शन होगा। तो अल्फा हाइड्रोजन जाके इसके लिए दो मॉलिक्यूल ले लीजिए और सी एच थ्री को सी एच टू और एच के टर्म में अलग दिखाइए, इन दोनों के बीच में चार सेक्शन कर दीजिए, माइनस प्लस, ये एच प्लस ये माइनस, प्लस को माइनस में जोड़ दीजिए, माइनस को प्लस में जोड़ दीजिए, इस तरीके से ये चीज़ बन जाएगा। C H three C H three हो गया, सी एच के पास सी एच है, ओ का डबल बॉन्ड टूट गया, सिंगल बॉन्ड बन गया, उसके पास एच आ गया, ओ एच हो गया, सी एच टू इससे जुड़ गया तो सी एच टू हो गया, और इस सी एच टू के पास सी डबल ओ एच है, सी डबल ओ एच कर दिए। फिर फर्दर थोड़ा सा हीट करते हैं, वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट हो जाता है, इसका एक एच इसका एक ओ एच बाहर कर दीजिए, दोनों कार्बन के बीच का एक बॉन्ड फ्री हो जाएगा, डबल बॉन्ड बन जाएगा, डबल बॉन्ड बन गया, इस तरीके से ये कंपाउंड बन जाएगा। ये कहलाता है aldol condensation product. This reaction is aldol condensation reaction. इस पे भी राइट शॉर्ट नोट्स में आपको पूछ, पूछ रहा है तो शॉर्ट नोट्स में इसी चीज़ को लैंग्वेज में बस लिख देंगे, बन गया रिएक्शन, कंप्लीट हो जाएगा। नो नेक्स्ट कन्वर्जन, कन्वर्जन ही बहुत इंपॉर्टेंट है। कन्वर्जन आप देख सकते हैं, इस पर हम, अ, कुछ लैंग्वेज लिख देंगे ताकि आपको ईजी हो जाए। कन्वर्ट करना है, कन्वर्ट कैसे करना है, कुछ क्वेश्चन है। बेंजीन से एनिलीन बनाना है तो बेंजीन का रिएक्शन इससे करवाइए, एन ओ टू जुड़ जाएगा। फिर इसका रिएक्शन इससे करवाइए या इससे या इससे, कोई भी इनमें से कोई भी रिएजेंट लीजिए, उसका काम है एन ओ टू कन्वर्ट कर देगा एन एच टू में, ये एनिलीन कहलाता है। तो बेंजीन से एनिलीन इंपॉर्टेंट है, ये वाला प्रैक्टिस रखिए। नेक्स्ट है क्लोरोइथेन से बनाना है प्रोपेन वन अमीन, तो क्लोरोइथेन लेनी है, propane one amine, chloroethane, ethane में दो कार्बन है, इथ प्रोपेन प्रोप, इसमें आ गया तीन कार्बन, तो एक कार्बन जब भी बढ़ाना है सी एन लगाइए, एक्वा सी एन से रिएक्शन करवाइए, सी एल हटेगा, सी एन जुड़ जाएगा। फिर इसका हाइड्रोजन से निकल के प्रेजेंस में सोडियम एथेनॉल के प्रेजेंस में रिएक्शन करवाइए, हाइड्रोजन हाइड्रोजन इसमें जोड़ दीजिए, कंपाउंड बन जाएगा, कन्वर्जन हो गया। नाइट्रोबेंजीन से एनिलीन हो तो देखिए लिए नाइट्रोबेंजीन से एनिलीन बनाने का तरीका वही चीज़ यहाँ पर है। बेंजोइक एसिड से एनिलीन, तो बेंजोइक एसिड से एनिलीन इस तरीके से बन जा सकते हैं। बेंजोइक एसिड का रिएक्शन करवाइए अमोनिया से, बेंजीनामाइड बन जाएगा। इसका रिएक्शन करवाइए फोर मॉलिक्यूल ऑफ NaOH से और ब्रोमीन से, इस तरीके से ये N A two C O three बाहर चला जाएगा।
दो एन ए बी आर बाहर चल जाएगा, H O H H O H दो वाटर बन के बाहर चल जाएगा, एन एच टू इसमें जुड़ जाएगा, बेंजीन अमीन बन गया, एनिलीन बन गया। नाउ लास्ट फाइनल, एनिलीन से बनाना है बेंजाइल अल्कोहल। एनिलीन का रिएक्शन करवाइए N A N O two plus H C L से, तो ये बन जाएगा benzene diazonium salt, benzene diazonium chloride बन जाएगा। इसका रिएक्शन करवाइए सी यू सी एन या के सी एन से, सैंडमेयर रिएक्शन, सब कुछ हटेगा, सी एन जुड़ जाएगा। अब इसका रिएक्शन करवाइए डाइल्यूट एच सी एल से, डाइल्यूट एच सी एल से करवाइएगा तो सी एन का काम है कन्वर्ट हो जाना सी डबल ओ एच में, हो गया। सी डबल ओ एच का रिडक्शन करवा दीजिए, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड, दो स्टेप में रिएक्शन होता है और सेकंड स्टेप में H two O, C double O H का कन्वर्जन, सी ओ का कन्वर्जन सी एच टू में हो जाएगा। इस तरीके से इस कंपाउंड को बेंजाइल अल्कोहल कहते हैं। तो एनिलीन से बेंजाइल अल्कोहल बन जाएगा। सारे रिएक्शन को लिख के प्रैक्टिस करिए तभी प्रैक्टिस हो पाएगा। इन सारे रिएक्शन को प्रैक्टिस अच्छे से कर लीजिए क्योंकि इसका चांस है पूरे एग्जाम में आने का। चैनल सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए, नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करिए। नेक्स्ट वीडियो में सेट 2 हम अपलोड करेंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, like and subscribe please.